तो अगर आपके family id card में, आपके परिवार पहचान पत्र में किसी भी तरह की कोई दिक्कत है, जैसे कि आपको कोई करेक्शन करवाना हो और करेक्शन नहीं हो पा रहा, आपने बहुत ट्राई कर लिया, हर जगह ट्राई कर लिया, या फिर आपका जो मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ था वो मोबाइल नंबर आपके पास अभी है नहीं, या फिर वो बंद हो गया या फिर वो खो गया है, ठीक है, मतलब कोई भी दिक्कत हो तो सभी दिक्कतों का सॉल्यूशन इस video में आपको मिल जाएगा। आप इस video को पूरा देखिए। इस video को देखने के बाद आपको family id को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, किसी भी तरह की कोई करेक्शन हो, सारे करेक्शन आप आसानी से कर पाओगे, ठीक है। तो इस video को पूरा देखना है और हाँ, इस video को लाइक ज़रूर कर देना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट video है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
ये सबसे पहले आपको आना होगा परिवार पहचान पत्र की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है मेरा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम डाल देना है, पासवर्ड डाल देना है और इस कैप्चा को भर देना है। जैसे कि यहाँ पर दो प्लस एक है तो ये तीन होता है, ठीक है। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों हमारा लॉगिन हो चुका है, यहाँ पर ओके करना है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्या आपको अपनी family id पता है, अगर पता है तो आप यस करेंगे। इसके बाद यहाँ पर डालेंगे आप अपनी family id और सर्च पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर आप अपनी family id भूल गए हो या आपको ध्यान में नहीं है, आपसे कागज़ खो गया है, उस केस में आप फॉरगेट your family ID इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पर डालना होगा आप, आपको अपना आधार नंबर, ठीक है। यहाँ पर आप आधार नंबर किसी भी मेंबर का डाल सकते हो, मतलब जिस भी family id में जितने भी मेंबर ऐड थे उनमें से किसी का भी आधार नंबर यहाँ पर डालोगे, उसके बाद चेक पे क्लिक करोगे तो आपकी family id आ जाएगी, ठीक है। तो मैं चेक करता हूँ family id से, क्योंकि मेरे को पता है family id क्या है, उनकी याद है मुझे। तो वापस आता हूँ, यहाँ पर मैं यस करूँगा। इसके बाद यहाँ पर आपको डालनी है अपनी family id. इसके बाद सर्च पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपकी family ID आ जाएगी, जितने भी मेंबर जुड़े थे सबका नाम यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपको तीन चीज़ नोट करनी है। सबसे पहले पहली चीज़ तो ये है कि आपकी जो family ID है उसका स्टेटस क्या बता रहा है। जैसे कि यहाँ पर बता रहा है अभी not updated. Not updated का मतलब होता है कि इन्होंने अपनी family ID का जो पेज होता है उस पर साइन करके अपलोड नहीं किया, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। और अगर आपने साइन करके अपलोड नहीं किया होगा तो इस वजह से आप कहीं पर भी अपनी family ID लगाओगे, जैसे कि अगर आप डोमिसाइल बनवाने जाओगे या राशन कार्ड बनवाने जाओगे या फिर पुलिस वेरिफिकेशन का सर्टिफिकेट बनवाओगे, मतलब जहाँ पर भी आपको family ID देनी पड़ेगी वहाँ पर आपकी family ID वो लेगा नहीं, क्योंकि जैसे ही आप family ID डालोगे वहाँ पर लिखा आ जाएगा कि भैया पहले अपनी family id का स्टेटस अपडेट करो, मतलब कि प्रिंट आउट को पहले अपलोड करो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको नोट करनी है कि आपकी family id का स्टेटस अपडेट हो, ठीक है। और दोस्तों एक चीज़ और है, अगर अपडेट नहीं होगा, जैसे कि इस केस में अपडेट नहीं है ना, नॉट अपडेट लिखा रहा है, तो इस वजह से क्या होगा, अगर आप करेक्शन मॉड्यूल में जाओगे, वहाँ पर करेक्शन करना चाहोगे तो वो भी करेक्शन नहीं हो पाएगी, क्योंकि वहाँ पर वही लोग करेक्शन कर पाते हैं जिनका स्टेटस अपडेटेड होता है, मतलब जिन्होंने प्रिंट आउट को अपलोड किया होता है वही लोग करेक्शन भी कर पाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पर अपडेट करवाना है किसी भी तरीके से, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर देख लीजिए आप कि यहाँ पर लिखा हुआ है फिल मेंबर डिटेल, मतलब कि इन्होंने जो कंपलसरी चीज़ थी, जैसे कि फादर नेम कंपलसरी आपका और मोबाइल नंबर कंपलसरी होता है, जिन पर रेड मार्क होता है, वो डिटेल भी नहीं भरी पूरी, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर लिखा आ रहा है फिल, फिल मेंबर डिटेल, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर फिल मेंबर डिटेल लिखा रहा है, इस वजह से आप तीसरे नंबर पर देख लीजिए जो प्रिंट वाला ऑप्शन होता है, जहाँ पर आप क्लिक करके अपना प्रिंट आउट निकालते हो, वो जो बटन होता है वो काम नहीं करता, इस पर आप क्लिक नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इस family id में बहुत दिक्कत है, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर अगर आप फिल मेंबर डिटेल पे क्लिक करोगे, आप सोचोगे चलो मैं इसको भर लेता हूँ, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर लिखा जाएगा कि भैया पहले इस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ठीक है। और अगर ये मोबाइल नंबर आपसे खो गया कहीं, आपका ये मोबाइल नंबर पुराना था, आप भूल गए हो, या फिर आप, आपका मोबाइल नंबर नहीं था, कहीं खो गया है, उस केस में आप ओटीपी को डाल नहीं पाओगे, ठीक है। तो आप फंस जाओगे यहाँ पर। ना तो आपके पास प्रिंट आउट है कि भैया उसे अपलोड कर लो, ना आपके पास मोबाइल नंबर है, और ना आपकी family id का स्टेटस अपडेटेड है, ठीक है। तो इस तरह की, की कोई प्रॉब्लम है अगर आपके family id में, तो उसको ठीक कैसे करना है यही मैं आपको बताने वाला हूँ इस video में, ठीक है दोस्तों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट video है और इस video को दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना यार, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दे रहा हूँ, क्योंकि मैंने पता किया था तो मार्केट में इस, इस तरह की करेक्शन के कम से कम हज़ार दो हज़ार रुपये ले रहे हैं लोग, हज़ार से दो हज़ार रुपये ले रहे हैं इस तरह की करेक्शन के लिए, जहाँ पर आपका मोबाइल नंबर खो जाता है, आपका स्टेटस नॉट अपडेटेड है, करेक्शन नहीं हो पा रहा है, उस तरह के की अपडेट के लिए दो हज़ार रुपये तक चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। और मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ ये जानकारी, तो लाइक करना तो बनता है भाई, लाइक ज़रूर कर दो इस video पे, ठीक है दोस्तों। तो कोई बात नहीं, चलो अब आते हैं हम यहाँ पर वापस से हम आएंगे बैक पर। तो यहाँ पर देखिए आपको आना होगा डाउनलोड डाटा पर। डाउनलोड डाटा लिखा हुआ देखिए होम के बगल में डाउनलोड डाटा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है update family data blank data, ठीक है, यहाँ पर ये आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पर आपको डालनी है अपनी family id और सर्च पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद आपकी इस family id में जितने भी मेंबर थे उन सबके नाम यहाँ पर आ जाएंगे और डिटेल यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब क्या करना है आपको, अब यहाँ पर जिस भी मेंबर की डिटेल आपको एडिट करनी है उसके आगे सिर्फ आपको टिक करना है। यहाँ लिखा हुआ देखिए एडिट के नीचे टिक टिक करना है और सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है। और इसके बाद देखिए दोस्तों आपका जो पेज है, जो पेज होता है, जो फॉर्म होता है वो खुल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप जो भी कंपलसरी चीज़ें हैं वो भर सकते हैं। और एक और चीज़ दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान रखना कि यहाँ पर आप किसी भी डिटेल को जो पहले से भरी हुई है उसको एडिट नहीं कर पाओगे। मतलब जो गलत भरी हुई है चाहे सही भरी हो, आप उसको एडिट नहीं कर पाओगे। आप सिर्फ यहाँ पर वो डिटेल भर पाओगे जो आपने भरी नहीं थी, ठीक है। जो मतलब ब्लैंक था उसको भर पाओगे बस, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप क्या करो कि अपनी जितनी भी डिटेल आपने भरी है पहले से ही उसको वैसे के वैसे रहने दो, पर जो चीज़ छूट गई है जो कंपलसरी थी, जैसे कि इस केस में देखिए फादर नेम यहाँ पर भरा नहीं हुआ, ठीक है। तो आप सब कुछ भर लीजिए पहले। भरने के बाद दिखाते हैं एक सेकंड, जब भर लोगे, भरने के बाद आपको सिर्फ यहाँ पर सेव करना है। और सेव करने के बाद दोस्तों देखिए ऊपर लिखा गया है डाटा अपडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है। इसके बाद एक सेकंड नीचे आते हैं और यहाँ पर आपको दोबारा से अपनी वही family id सर्च करनी है। और इस बार देखिए दोस्तों यहाँ पर सब कुछ बदल चुका है। ऊपर देख लीजिए लिखा हुआ है फैमिली स्टेटस में अपडेटेड, और यहाँ पर आ गया है आपका एडिट मेंबर, जो पहले आ रहा था फिल मेंबर वो आ गया है अब एडिट मेंबर, ठीक है। और नीचे भी एडिट मेंबर है। अब अगर आप नीचे आओगे तो नीचे आपको करेक्शन का जो प्रिंट का बटन होता है वो काम करेगा और यहाँ से आप प्रिंट आउट निकाल पाओगे, ठीक है। अब क्या करना है आपको, प्रिंट आउट को निकाल लो। प्रिंट आउट को निकालने के बाद उस पर साइन कर लो और उसको अपलोड कर दो, ठीक है। अपलोड जैसे ही कर दोगे दोस्तों उसके बाद आप दोबारा से आना अपने करेक्शन मॉड्यूल में, वहाँ पर जो भी करेक्शन आप कर सकते हो वो कर देना, ठीक है। तो ये प्रोसेस था पूरा सही तरीके से, अगर किसी तरह इस तरीके की कोई दिक्कत आती है किसी के साथ, ठीक है। दोस्तों इस video को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। पूरा मैंने बता दिया आपको, कंप्लीट बता दिया। फिर भी कहीं कहीं दिक्कत आ रही है आपको तो प्लीज़ आप comment करें, मुझे Whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं। और एक रिक्वेस्ट लास्ट में दोबारा कर रहा हूँ कि भैया लाइक ज़रूर कर देना इस video पर, क्योंकि मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दी है, ठीक है। तो thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Take care, good bye.